इमेजिन। अभी बात करते हैं Cybersecurity के Scope की, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि Scope किसी चीज का नहीं होता, Scope आपकी स्किल का होता है। आप ये ना सोचिएगा कि आपको डिग्री लेके कोई सर्टिफिकेशन अपने नाम पे लेके स्किल के बगैर कुछ कर सकते हैं, that's impossible. मैंने वो लोग देखे हैं जो किसी स्किल से बीस हजार कमाते हैं और ऑन the same hand उसी स्किल से कुछ लोग दो लाख कमाते हैं। जो उस स्किल से दो लाख कमाते हैं, फर्क उनमें यह होता है कि उनकी स्किल ज्यादा शार्प होती है उनसे जो कि बीस हजार कमाते हैं। मैं आपको ये इसलिए नहीं कह रहा कि Cybersecurity का कोई Scope नहीं, हर चालीस सेकंड बाद एक साइबर अटैक होता है और इन अटैक्स की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। जब इन अटैक्स की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है तो इन अटैक्स को रोकने वालों की डिमांड भी दिन ब दिन बढ़ रही है। लेकिन ये चालीस सेकंड बाद अटैक वाली स्टैट्स भी दो हज़ार सोलह की हैं। ये दो हज़ार सोलह में हर चालीस सेकंड बाद अटैक होता था। अगर हम अभी की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस की स्टैट्स के मुताबिक हर ग्यारह सेकंड बाद एक साइबर अटैक होता है और ये ज्यादातर अटैक्स जो होते हैं ये बिजनेसेस पे ही होते हैं। तो वो बिजनेसेस ऐसे लोग हायर करते हैं जो कि इन्हें रोक सकेंगे, जो कि होते हैं एथिकल हैकर्स। अगर आप एक एथिकल हैकर की एवरेज सैलरी को देखें तो वो है eighty thousand dollars per year और ये उनकी होगी जिनका एक्सपीरियंस एक साल से ज्यादा होता है। जिनका एक साल से कम भी एक्सपीरियंस होगा वो भी कम से कम सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो उसमें एवरेज सैलरी जो होगी वो होगी अराउंड अबाउट दस लाख और ये आपकी स्किल पे डिपेंड करेगा कि आपकी स्किल कितनी शार्प है। ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ दस लाख कमा सकोगे, आप उससे ज़्यादा भी टारगेट कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपकी स्किल शार्प होनी चाहिए। अगर हम पाकिस्तान में जॉब्स को देखें तो जैसे ये देखें आप फिफ्टी थाउजेंड से दो लाख तक जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं पर मंथ। अगर हम यहाँ पर देखेंगे इसकी डिटेल्स, यहाँ पे कहीं भी डिग्री वगैरह मेंशन नहीं, कहीं भी कोई सर्टिफिकेशन वगैरह जो है वो मेंशनड नहीं है, क्योंकि उन्हें चाहिए आपकी स्किल्स, कि आपकी स्किल कितनी अच्छी है, उनको आपके सर्टिफिकेशन से आपकी डिग्री से कोई भी मतलब नहीं है। यहाँ पे जैसे आपको नजर आ रहा है पेन टेस्टिंग मोबाइल एप्लीकेशन, तो ये भी हम इस कोर्स में सीखेंगे। इसके बाद रिवर्स इंजीनियरिंग नजर आ रहा है, ये भी हम इस कोर्स में सीखेंगे। उसके बाद अगर हम यूएस में एथिकल हैकर्स की जॉब को देखें तो यहाँ पर भी आपको ज्यादातर जो है सर्टिफिकेशंस रिक्वायर्ड नहीं होंगी। जैसे कि उन्होंने बताया है कि आपके पास कोई सर्टिफिकेशन हो या ना हो, हमें इससे कोई गरज नहीं, आपके पास सिर्फ स्किल होनी चाहिए। अगर डेस्क जॉब के अलावा हम बात करें तो आप फ्रीलांसिंग भी कर सकते हो एथिकल हैकिंग से। जैसे कि ये प्रोवाइड कर रहे हैं कि ये उनकी वेबसाइट को पेन टेस्ट करेंगे और वेबसाइट को पेन टेस्ट कैसे किया जाता है ये भी हम इस कोर्स में सीखेंगे। इसका ये बेसिक चार्ज कर रहे हैं अराउंड अबाउट सिक्स थाउजेंड, जिसमें वो सिर्फ सिंपल रिपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि ज्यादातर बेसिक नहीं लेते तो वो स्टैंडर्ड की तरफ मूव ऑन होते हैं या प्रीमियम की तरफ मूव ऑन होते हैं जिसमें वो बेसिक से ज्यादा चार्ज करते हैं। उसी के बाद हम देखें तो ये भी एक सेलर है जो कि स्कैन करता है वेबसाइट को यूजिंग this this and this, इन तीनों को हम इस कोर्स में कवर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक और सेलर जैसे कि आप देखें जो कि प्रीमियम का चार्ज करता है अराउंड अबाउट टेन थाउजेंड और जिसका एक ऑर्डर अभी क्वी में भी मौजूद है। मतलब कि लोग फाइवर पे लोगों को हायर करते हैं इसके लिए और ये स्किल फाइवर पे इतनी ज्यादा आम नहीं है, तो this will be the best time for you. उसके बाद मैं एक सेलर को आपको दिखाना चाहता हूं जिसके अभी थ्री ऑर्डर्स जो हैं वो क्वी में हैं और ये पेन टेस्ट परफॉर्म करता है वेबसाइट पे जो कि अराउंड अबाउट एक घंटे का काम होता है अगर हम उसे डिटेल में करें तो। ये प्रीमियम का जैसे कि चार्ज कर रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड और इसकी थ्री ऑर्डर्स जो है अभी क्वी में है। अगर हम फाइवर के अलावा बात करें तो इसके प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहां पर कंपनीज वगैरह रजिस्टर करते हैं और एथिकल हैकर्स, पेन टेस्टर्स उनकी वेबसाइट से बग्स फाइंड करते हैं, उनकी एप्लीकेशन से बग्स फाइंड करते हैं। जैसे कि हम यहां पर देखें, जैसे कि हम यहां पर देखें स्क्वायर अप डॉट कॉम की किसी सब डोमेन पे किसी को कुछ वनरेबिलिटी मिली थी तो उसे रिवॉर्ड मिला था वन थाउजेंड यूएस डॉलर्स। उसके बाद बात करें तो कुछ यहां पर आपको नजर आ रहे हैं जिसमें आपको पैसे वगैरह मेंशन्ड नहीं है। तो ये जब जो छोटी-छोटी वनरेबिलिटीज को फाइंड करते हैं तो उन्हें पॉइंट्स मिलते हैं जिसमें उनकी रैंकिंग ज्यादा होती है। उसके बाद नीचे अगर आप देखेंगे तो एक और किसी ने वनरेबिलिटी फाइंड की और उसे ट्वेल्व हंड्रेड डॉलर्स जो हैं वो रिवॉर्ड किए गए हैं। एंड अगेन आपको यहां पर मिलते जाएंगे, जैसे कि वेस्टर्न यूनियन का शायद आपको पता हो, किसी ने इस टारगेट पे वनरेबिलिटी फाइंड की है और उसे रिवॉर्ड मिला है around about seven hundred dollars. Again मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये ना सोचिएगा कि आप इस कोर्स को करने के बाद या किसी भी कोर्स को करने के बाद कुछ कर सकते हैं, अर्न कर सकते हैं बगैर कुछ सीखे समझे। आपको मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी, आपको अपनी स्किल को शार्प करना पड़ेगा और मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी स्किल को शार्प करवाने की, क्योंकि इस कोर्स में हम।